आज हम बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट साबुत हरे moong ki sabji. ये सब्जी स्वादिष्ट होने के साथ-साथ हेल्दी भी है। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। हरे moong ki sabji बनाने के लिए यहाँ मैंने लगभग थ्री फोर्थ कप मूंग को रात भर पानी में भिगा दिया था। उसके बाद दस बारह घंटे चलनी में छोड़ दिया था, जिससे ये अच्छे से अंकुरित हो गए हैं। आप बिना अंकुरित किए भी ये सब्जी बना सकते हो। अब हम कुकर में ये मूंग डाल देंगे। इसमें हम दो कप पानी डाल देते हैं। अब हम यहाँ वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच नमक डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर देंगे और कुकर का ढक्कन लगा के हाई फ्लेम पर केवल एक सीटी दिला लेंगे। एक सीटी में ये अच्छे से उबल जाते हैं। तो जब तक मूंग उबलते हैं हम इसके लिए मसाला तैयार करेंगे। यहाँ हमने दो चम्मच तेल लिया है, जिसमें हम दो छोटे तेज पत्ता डालेंगे, एक चम्मच जीरा डालेंगे जिसे अच्छे से चटकने देंगे और दो से तीन मैं लौंग डाल रही हूँ। वन फोर्थ चम्मच हींग डालेंगे। हींग का फ्लेवर इस सब्जी में बहुत अच्छा आता है, इसके लिए ज़रूर डालिएगा। यहाँ हमने दो प्याज को बारीक काट कर ले लिया है, साथ ही दो सूखी लाल मिर्च डाल दी है। प्याज को अच्छे से सॉफ्ट होने तक पकाएं। जब तक प्याज पकते हैं हमने यहाँ पर दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, आठ दस छोटी लहसुन की कली ली है, इन्हें पीसकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए प्याज हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसमें अदरक लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट डाल देंगे। तो आप फ्रेश अदरक लहसुन ही यूज़ कीजिएगा। इसे भी हम दो से तीन मिनट के लिए प्याज के साथ पका लेंगे। ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से पक गई हैं। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। यहाँ हमने एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ली है जो कम तीखी होती है और सब्जी में कलर अच्छा आएगा। आधा चम्मच रेगुलर लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर लिया है और वन फोर्थ चम्मच के करीब हल्दी पाउडर लिया है। इन मसालों को अच्छे से भून लेंगे। अभी गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखिएगा वरना मसाले जल जाएंगे। तो हम साथ ही तीन से चार टेबलस्पून पानी डाल देते हैं ताकि मसाले जले नहीं और अच्छे से तेल सेपरेट होने तक इन मसालों को पका लेंगे। दो से तीन मिनट लगेगा इस प्रोसेसिंग में। ये देखिए मसाले हमारे अच्छे से पक गए हैं। आप देख सकते हैं इसका तेल सेपरेट हो गया है चारों तरफ से।
अब हम इसमें दो टमाटर को कद्दूकस करके डालेंगे। आप चाहें तो टमाटर बारीक काट कर डाल सकते हैं या मिक्सर में चलाकर पीस कर भी डाल सकते हो। अब हम टमाटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए। नमक हमने अभी तक नहीं डाला है। नमक डालते टाइम ध्यान रखिएगा, हमने मूंग को उबालते टाइम भी नमक डाला है। अच्छे से मिक्स कर दें और अब हम इस मसाले को तब तक पकाएंगे जब तक कि इसमें से तेल अच्छे से सेपरेट नहीं हो जाता है और ये क्वांटिटी में कम नहीं हो जाता। तो हम कुकर को संभाल लेते हैं। इसमें हमने एक सीटी ले ली थी और ये पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। ये देखिए, मूंग बहुत ही अच्छे से उबलकर तैयार हो गए हैं, एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। ये देखिए, इधर हम मसाले को भी संभाल लेते हैं। ये देखिए, तेल सेपरेट हो रहा है। मसाले को बीच में मैंने दो से तीन बार चला लिया था। तो बस अब हम इसमें ये मूंग डाल देते हैं, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमें इस सब्जी को बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, केवल तीन चार मिनट पकाएंगे, बहुत होगा। अब हम इसमें पानी डाल देते हैं। मैंने आधा कप गर्म पानी लिया है, तो आप इस वक्त ठंडा पानी मत डालिएगा वरना सब्जी का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। आपको जितनी इसमें करी चाहिए आप उस हिसाब से इसमें पानी डाल दीजिए। हम इसे केवल तीन चार मिनट पकाएंगे तो बहुत ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो हम सब्जी को अभी ढक देते हैं, गैस का फ्लेम लो कर देंगे और तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे। हमें चार पाँच मिनट के लगभग हो गए हैं और ये देखिए हमारी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। फ्रेंड्स, ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है, साथ ही हेल्दी भी है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा सेम रेसिपी से। हमने इसमें आधा चम्मच गरम मसाला और हरा धनिया डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर देंगे और दो मिनट और पका लेंगे। दो मिनट पकाने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और गैस का फ्लेम बंद करने के बाद इसमें आधे नींबू का रस डाल देंगे। नींबू के रस से ये सब्जी का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। आप चाहें तो नींबू का रस डालना स्किप कर सकते हो। तो आप इसे गर्मा गर्म चपाती के साथ सर्व कीजिए। इसे हम पंद्रह मिनट के लिए ढक देते हैं ताकि सब्जी का कलर अच्छा आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, यदि आपको रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।